इस्राइल और हिजबुल्ला के बीच तनाव दिन प्रती दिन बड़ता जा रहा है हिजबुला ने शुकरवार को इस्राइल पर 144 से ज्यादा रॉकेट हमले किये ये हमला हिजबुला के नेता हसन नसरल्ला की ओर से इस्राइल पर बड़े पैमाने पर बंबारी का बदला लेने की कसम खाने के एक दिन बाद हुआ इसके जवाब में इसराइल ने लेबनान में हिजबुला के ठीकानों पर एयरे स्ट्राइक की जिसमें हिजबुला का टॉप कमांडर इबराहीम अखील मारा गया इसराइल ने इस खबर के पुष्टी करते हुए कहा कि उसके हवाई हमले में इबराहीम अखील मारा गया है ही मारे गए हैं इस्राइल अपने नागरिकों की सुरक्षा के लिए प्रतिबद्ध है और उनकी सुरक्षा के लिए कोई भी जरूरी कदम उठाएगा IDF के प्रवक्तार एर एड्मिरल डैनियल हगरी ने कहा कि हिजबुला ने इस्राइली नागरिकों पर आठ हजार से अधिक रॉकेट, मिसाइल और विस्फोटक UAV दागे जिसमें इस आठ हजार से अधिक इस्राइली लोगों को अपने घरों से बाहर निकलने पर मजबूर होना पड़ा हिजबुला को आतंगबादी संगठन बताते हुए हगरी ने कहा हिजबुला एक अंतराज टेस्तर पर मान्यत अप्राप आतंगबादी संगठन है यह इसराइल, लेबनान, मध्यपूर्व और पूरी दुनिया के लोगों के लिए खत्रा है आठ हक्टूबर से हिजबुला ने इसराइली नागरिकों पर आठ हजार से अधिक रॉकेट, मिसाइल और विस्पोटक UAV दागे हैं जिससे साठ हजार से अधिक इसराइली लोगों को अपने घरों से बाहर निकलने पर मजबूर होना पड़ा है आज यह इसराइल ने इसराइल पर दोसों से अधिक रॉकेट दागे हैं इबराही मकील हिजबुला का टॉप कमांडर था वह इजबुला के राडवान यूनिट का कमांडर था राडवान यूनिट हिजबुला की सबसे प्रमुक यूनिट मानी जाती है इसराइल सिना के मताबिक इबराही मकील इसराइल पर 7 अक्टूबर जैसे हमले की योज़ना बना रहा था उसे 1983 में बेरूत में अमेरिकी दूतावास पर हमले का आरूपी भी माना जाता है जिसमें 241 लोगों की मौत हो गई थी दरहसल 7 अक्टूबर को हमास ने इसराइल पर एक साथ कई रौकेट दागे थे और हमला कर इसराइल इक शित्र में घुसकर हमला कर दिया था जिस तरह से इसराइल सेना हाल के दिनों में हिजबुला के खिलाफ अमलों ने तेजी लाई है ऐसा लगता है कि वह हमास से युद्ध के बाद अब हिजबुला के खिलाफ भी युद्ध में उतरने की तयारी कर रही है इस्राइली सेना के प्रवक्ता के बयान से ये भी आभास होता है कि वह हिजबुला पर और हमले कर सकती है पेजर हमले के बाद भी इस्राइली रक्षा मंतुरी ने कहा था कि अब ये युद्ध अगले चरर में प्रवेश कर रहा है प्रवक्ता